आप इन दो तस्वीरों को देखिए आपकी बाएं और दिख रही तस्वीर 8 जुलाई की है जब कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी सोनिपत के किसानों के साथ मिले और उनके साथ बैठ कर खाना खाया तो वह दूसरी तरफ तस्वीर है शुकरवार यानि की 14 जुलाई की इस तस्वीर में आप जिन लोगों को देख रहे हैं ये वही किसान है जिनके साथ राहूल गांधी ने 8 जुलाई को हर्याना के सोनिपत में खाना खाया था और खेत में धान भी रोपी थी इन सभी किसानों को राहूल गांधी ने अपने घर खाने पर बुलाया था जिसके बहार डांस भी किया और फिर उन्होंने दिपेंदर हुडा से मुलाकात की। इस extra किसानों को खाने पर बुलाई जाने को लेकर हुडा साद में टूइट पी कियार और पूरी बात की जानकारी बताई। होटा साथ ने कुछ फोटोज और वीडियोज को भी टैक करते हुए कैप्शन में लिखा मैं धन्यवाद करता हूँ राहूल गांदी जी का पिछले हफते आकास्मिक दोरे पर हर्यारा के सोनि पर जिल्ले के एक खेत में पहुँचे और वहां उन्होंने किसान मजदूरों के साथ ना सिर्थ धान की रुपाई की वलकि उनके साथ बैट कर उनी का खाना भी खाया जाते जाते राहूल ने उनसे वादा किया कि वो उनको जल्दी ही दिल्ली अपने अवाज पर खाने पर बुलाएंगे मुझे खुशी है कि आज हफ़ते के भीतर ही उस दिन को उनके साथ काम कर रहे सभी ग्रामिनों को उन्होंने खाने पर आमंत्रित किया इस दौरान सोन्या गांधी और प्रयांका गांधी भी पूरा समय साथ रही इससे दिखाई देता है कि राहुल जी अपनी बात के कितने पक्के हैं खाना खाने के बाद सभी ग्रहामी मुझसे मिलने मेरे निवास्थान पर पहुँची उनकी खुशी देखते ही बनती थी उनका कहना था कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी कि उन्हें ऐसा अपसर भी देखने को मिलेगा इसी बीच महिला किसानों ने टमाटर की बढ़ती कीमत पर भी चुटकी ली दरसल खाने में सालड की प्लेट में रखे टमाटर को लेकर एक महिला किसान ने कहा कि आज तो हम टमाटर खा सकते हैं जिसके बाद आगे क्या हुआ आप खुदी सुनिए किसान है मैं हम कैसे लेकर आएंगे तो सुरुपे के बाव में अरी मेर्च बढ़ा दी देर सुरुपे किलो कर दी तो इतना महिंग आई मैं मतलब किसान तो नहीं ले पाएगा चिटनी रोटी भी खतम कर दिया हमारी तो सबजी रोटी तक तो हो थी अजी इनवाइट किया खाने पर बहुत अच्छा हुए सारा परिवार था बहुत अच्छा लगा बहुत खुशी होई हमें क्या क्या उन्होंने आप से बात की किस राख दूख दूख की बात की हमें ना कुछ मजदूरी ना कुछ नोकरी गरपे बेठे हां लड़की भी आई थी इसलिए वहाँ पर अपनी दूबध्या मेटाने गए थे गये दूबध्या तो उसको कई कुछ करांगे सा बादा खाना जी बहुत अच्छा था सारा जी आमें तो कुछ देखा भी नी था वापर गाव में तो चिटनी रोटी है और यह टमाट राजकाली शमयंगा कर दिया उसने गरीवादी में के खाए राहूल गांदी की ओर से किसानों को खाने पर बुलाए जाने पर दिपेंद्र हुडा ने क्या कहा आप वो भी सुनिये देखिए भाजपा की तिलमिलाहट राहूल जी की सकरीटिया देखके स्वभाविक है राहूल जी एक सचे जनसेवक जननेता हैं जो लोगों के बीच में पहुचते हैं और इसमें हमें खुशी है कि वो आक्ष्मिक रूप से हर्याना में खेत में रुके जहां पर उन्होंने ना सिर्फ ट्रैक्टर चलाया लेकिन वहां पर उन्होंने पौद लगाने का भी काम किया और इस बात की भी मुझे खुशी है कि उस दिन राउल जी ने कहा कि उनको नामंतरित किया कि आपको मैं भोजन पर बुलाओंगा अपने घर और एक हफ़ते के अंदर आज वो पूरा जो जो उस खेत में जो किसान थे जो मजदूर थे जो महिलाएं थी उन सभी को आज राउल जी ने आमंतरित किया उनके निमंतरन पर आज उनके घर पर उनको राउल जी ने भोजन के लिए और जिसमें केवल राउल जी नहीं सोनिया जी भी और प्रेंका जी भी और एक परिवार की तरह पूरा सब को खाना एक हफते के अंदर जो खहके गए थे तो कितना ही इस बात में यह पता चलता है कि राहूल जी अपने बात के कितने पक्के हैं आपको बता दे कि आज जुलाई को राहूल गांधी सोनिपत के गोहाना के मदीना गाओं के खेतों में पहुचेते जहां धान की रुपाई चल रही थी राहुल गानी ने इस दुरान खेट में ट्राक्टर से जुटाई की, किसानों के साथ धान की रुपाई भी की और उनके साथ बैठ कर उनी का खान भी खाया था बीरो रिपोर्ट निउस तक झाल झाल झाल